Rishabh Shetty की Divine Thriller फिल्म Kantara की अपार सफलता के बाद आ रहा है उसका Prequel, इसीलिए उसका नाम रखा गया है Kantara Chapter 1। टेक्निकली फिल्म का दूसरा पार्ट, बट एक्चुअली ये होगा Prequel, यानी कि Kantara फिल्म में जो कुछ भी दिखाया गया था उसके पहले की स्टोरी। और First Look Teaser देखने के बाद मैं तो बस यही बोलूंगा कि भाई इसको बोलते First Look. What an avatar by Rishabh Shetty बाबा यार। I mean एक मिनट तेईस second literally gives you goosebumps. बात करते हैं आगे। वेल हेलो, मेरा नाम है योगी और हमारी मुलाकात बार-बार होगी। मुझे नहीं लगता कि Kantara जैसे फिल्म या पर्टिकुलरली अगर बात करें तो Rishabh Shetty ने क्लाइमैक्स में दिया हुआ माइंड ब्लोइंग परफॉर्मेंस कोई भूल सकता है। वो सीन आज भी देखोगे तो you will feel some kind of a divine energy. And Kantara 2 या कहे Kantara Chapter 1 का ये जो First Look Teaser आया है एंड उसमें जो मस्कुलाइन लुक दिखाया गया है Rishabh Shetty का, वो भी लोग भूल नहीं पाएंगे। ऊपर से वही Divine Music, उफ, लिटरली गूजबम्प्स अगेन। पिछली मूवी सिर्फ 16 करोड़ में बनी थी एंड वर्ड ऑफ माउथ से इस मूवी ने इतिहास रच के 300 करोड़ प्लस कमा लिए थे। लेकिन इस बार भाई साहब बजट 125 करोड़ का है एंड कंपेरेटिवली ये बहुत मैसिव बजट है। सोचो कि 16 करोड़ में अगर मास्टरपीस बन सकता है तो 100 करोड़ में किस लेवल का कंटेंट एंड विजुअल हमारे सामने आ सकता है। बस एक बात की कमी रह गई First Look में, यार रिलीज डेट भी रिवील कर देते तो हाइप और ज्यादा बढ़ जाती। एनीवेज, ये सिर्फ एक First Look Teaser नहीं है भाई लोग, ये एक स्टेटमेंट है कि Indian cinema is on its peak and ऐसे रॉ कंटेंट पर अगर कोई फिल्म बनाने की हिम्मत रख रहा है और कुछ नया लोगों के सामने रखने की कोशिश हो रही है तो उस कोशिश को जरूर दिलों में बसाया जाएगा। साथ ही में इसका पोस्टर लुक भी रिवील किया गया है, which is extremely spiritual and violent at same time. खून से भरा हुआ उनका शरीर और सामने पड़ी हुई कुछ एक लाशें, ऊपर से भी कुछ लोग उन पर हमला करने आ रहे हैं। वो सिर्फ लोग नहीं हैं, शायद सोल्जर्स है। सोल्जर्स यानी कि किसी राजा महाराजा काल के सैनिक यूनिफॉर्म में दिखाई दे रहे हैं। और कहा जा रहा है कि मूवी की टाइमलाइन टेक प्लेस करेगी ईयर 300 टू 400 एडी के बीच में, तो it will kind of a पौराणिक historical plus devotional Thriller film, जहां कैरेक्टर के एक हाथ में भगवान परशुराम के हाथ में जैसा होता है ना वैसा अस्त्र है और एक हाथ में भगवान शिव का त्रिशूल। भाई साहब ऐसा लुक दिया है कि इंसान अपने आप ही उस अवतार के साथ स्पिरिचुअली कनेक्ट हो जाए। एंड I think इसकी स्टोरी Panjurli भगवान के इनकारनेशन पर बेस्ड होगी, यानी जो मेन फिल्म Kantara में समझ में नहीं आया था कि वो कौन से भगवान थे वगैरह वगैरह, Warah Roopam जिन्हें कहा जाता था, उस Panjurli भगवान के अवतार में हमें Rishabh Shetty दिखने वाले हैं। And I am much more excited for this. ध्यान से देखोगे तो उनके कान के साइड से वराह जैसे दांत होते हैं ना, वैसा कुंडल दिखाई दे रहा है। भाई जितना गूज़बम्प मुझे Kantara का क्लाइमैक्स देखकर आया था उतना ही मुझे इस Teaser को देखकर आया है। सो फिल्म जब भी आए और उसके सामने कोई भी तोफ मूवी क्यों ना लग जाए, मैं Kantara फर्स्ट चैप्टर को फर्स्ट डे फर्स्ट शो ही देखूंगा, बस डेट बता दो जितना जल्दी हो सके। हाँ, Trailer में लैंग्वेज सिलेक्ट करने का ऑप्शन भी है, जिस भी लैंग्वेज में अगर आप देखना चाहो तो देख लेना। हिंदी के लिए कोई ऐसा सेपरेट Teaser नहीं है। बाकी आपको कैसा लगा Teaser मुझे कमेंट में जरूर बताना। मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय।